हेलो दोस्तों, welcome, good evening, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि इस समय एमटीएस के बच्चों के मन में एक बहुत ही बड़ा सवाल है कि सर SSC MTS का सेशन वन, सेशन टू किस तरीके से क्या कट ऑफ बनेगी, क्या मेरिट बनेगी। तो आज की वीडियो उनके लिए बेहद काम की होने वाली है। दोस्तों, जैसा कि मैंने दो दिन पहले ही आपको एक अपडेट दे दी थी कि जो सेशन वन है उसकी भी कट ऑफ बनने के पूरे चांस हैं और उसके पीछे मैंने आपको रीज़न भी बताया था कि आखिर ऐसा क्यों। आज एक और ऑथेंटिक जानकारी मैं आपके सामने रखने वाला हूं जिससे लगभग ये क्लियर होगा कि सेशन वन की कट ऑफ बनेगी या नहीं। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको कुछ चीज़ें बता दूं जो मैंने आपको पहले भी बता रखी हैं। SSC MTS 2021 के अंतर्गत 7,301 वैकेंसीज हमारी आई थी, जिसमें 3,603 हवलदार और तीन हज़ार छह सौ अट्ठानवे एमटीएस की थी। दोस्तों, बात करें अगर 2022 की, नौ हज़ार तीन सौ उनतीस एमटीएस अठारह सौ पच्चीस के लिए, दो हज़ार छह सौ बासठ सत्ताईस के लिए और पाँच सौ उनतीस हवलदार, यानी कि कुल पोस्टें जो थी वो 12,523 के आसपास एसएससी ने हमें दी थी। बात करें अगर SSC MTS 2021 में किस तरीके से बच्चों को सेलेक्ट किया गया था, तो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से 4050 बच्चे एमटीएस में सेलेक्ट हुए थे और 2160 बच्चे हवलदार में हुए थे। ऐसा ही SC, ST, ex serviceman, OH, HH category, OBC के सबसे ज़्यादा थे। ऑलवेज जानते हैं आप, एक लाख बारह हज़ार, माफ़ कीजिए ग्यारह हज़ार दो सौ दस के समथिंग मेरे प्यारे बच्चों, और अनरिजर्व के सत्रह हज़ार आठ सौ दस के समथिंग। तो इतने बच्चों को एसएससी ने लिया था, ठीक है। यानी कि कुल अगर हम देखें तो चौवालीस हज़ार पाँच सौ नब्बे उसने एमटीएस में लिए और चौबीस हज़ार पाँच सौ सत्तर उसने हवलदार में लिए। अगर हम सभी को जोड़ दें तो उनहत्तर हज़ार एक सौ साठ बच्चे उसने लिए थे एमटीएस के अंदर। अब इसे देखा जाए अगर तो वैकेंसी का लगभग नौ गुना ये वैकेंसी से भी ज़्यादा होता है, आप ध्यान रखिए। अगर मैं नौ से मल्टीप्लाई कर दूं तो पैंसठ हज़ार के आसपास ही बन रहा है, तो नौ गुना से ज़्यादा बच्चे बुलाए गए थे। जबकि 2022 में जो वैकेंसी है बारह हज़ार पाँच सौ तेईस है, अगर इनका नौ गुना किया जाए तो एक लाख बारह हज़ार के समथिंग पड़ रहा है। प्यारे बच्चे, अगर इससे वो कुछ कम भी बुलाते हैं, सात गुना आठ गुना ही बुलाएं, तब भी लाखों बच्चे हो जाएंगे। और लाखों बच्चों का आप जानते हैं कि इसके बाद कुछ भी नहीं होना, सिर्फ डिपार्टमेंटल डीवी होनी है, तो फिर उन्हें किस बिहाफ पे छाटा जाएगा? तो ये एक बड़ी प्रॉब्लम एसएससी के सामने होगी और एसएससी ऐसा बिल्कुल भी नहीं करेगी जैसा कि मुझे लगता है, क्योंकि अभी हाल फिलहाल में सारे एग्जाम लगे हुए हैं, सीजीएल, सीएचएसएल लगा हुआ है, तो टाइम है नहीं उसके पास इतना, चीज़ें वो हमेशा जल्दी करता है, आप जानते हैं, तो चीज़ें मैनेज करने में प्रॉब्लम होगी। अब एक और ऑथेंटिक सोर्स आपके सामने ध्यान से समझिए। देखिए, सीजीएल 2022 के नोटिफिकेशन के अंतर्गत ये चीज़ें जानते हैं आप, जल्दी ही स्टार्ट हुई हैं। तो 2022 सीजीएल के नोटिफिकेशन की बात करें तो देखिए इसमें एक वर्ड लिखा हुआ था, minimum qualifying marks in tier one section one section two and module one of section three of paper one of tier 2, paper 2 and paper 3 of tier 2 examination are as follows, same criteria। ठीक है, यानी कि मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स सभी सेक्शन में यहाँ पर लिखा हुआ है। बहुत ध्यान से इस बात को समझिए।
यहाँ पर हम लोग सीएचएसएल 2022 की बात करें, मैं सिर्फ 2022 की बात कर रहा हूँ, परेशान मत होइए। यहाँ पर भी minimum qualifying marks in tier 1, section 1, section 2, module of section, सारी चीजें आपके पास वही हैं। और मेरे प्यारे बच्चे 30, 25, 20 आप देख लीजिए, ठीक है, सारी चीजें वही हैं एज it is, क्योंकि सीजीएल में भी कट ऑफ गई और सीएचएसएल में भी कट ऑफ गई, आपने देखा है, ठीक है, देखा है। आप ध्यान दीजिए, ये एमटीएस 2019-20 का है। आप जानते हैं पहले हमारे पास सेक्शन 1 होता था और सेक्शन 2 में हम डिस्क्रिप्टिव देते थे, और डिस्क्रिप्टिव जो होता था हम लोग का वो क्वालिफाइंग इन नेचर होता था। आप ध्यान समझिए, लिखा हुआ देखिए साफ साफ, paper 2 will be qualifying in nature, qualifying marks in paper 2 will be 40% for unreserved category and 35% for all reserved category candidates. However, marks scored by the candidates. ठीक है, वो सारी आगे कहानी। इसका मतलब ये है कि जब क्वालिफाई ही रखना होता है तो वो लिखता है कि क्वालिफाइंग इन नेचर, ना कि मिनिमम क्वालिफाइंग। मिनिमम क्वालिफाइंग का मतलब मैंने आपसे पहले भी कहा था कि ये उस तरीके का क्वालिफाइंग है कि आपको कम से कम इतने नंबर लाने ही होंगे, है ना। जैसे कि हम लोग टेंथ ट्वेल्थ जब पढ़ते थे पहले तो आपको मालूम है 60% से ऊपर वाले को फर्स्ट मान लिया जाता था, है ना, जबकि 33 के नीचे वाला फेल हो जाता था बच्चा, ठीक है। तो ये कुछ उस तरीके की ही कहानी है। मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स डिसाइड किए गए हैं, ना कि आपको कितने लाने हैं। ये आपको मिनिमम इतने लाने ही होंगे। अगर आपके नंबर या कट ऑफ इससे कम भी चली जाए और आप इतने नंबर नहीं पा रहे, मतलब आप उसके लिए वैलिड नहीं हो, ठीक है। तो मेरे प्यारे जी कहने का इसका मतलब ये होता है। हमारे नोटिफिकेशन में क्या लिखा हुआ, ध्यान से देखिए, हमारे नोटिफिकेशन में साफ-साफ लिखा हुआ है minimum qualifying marks in session 1 as well as in session 2। तो अगर उसे एक में ही ये चीज रखनी होती तो दूसरे का नाम उसने क्यों लिया, ये भी एक बड़ा प्रश्न है, ठीक है। सेम चीज, यानी कि ये वैसा ही स्टेटमेंट है जैसा कि हमारे सीजीएल और सीएचएसएल 2022 में लिखा हुआ था। इसका ये साफ मतलब है दोस्तों कि 99% चांस है कि सेशन 1 की भी कट ऑफ बनेगी और बनानी पड़ेगी एसएससी को, वरना उसके पास इतना वेटेज काम का हो जाएगा कि शायद एमटीएस का रिजल्ट बहुत ज़्यादा डिले हो जाए फिर, जो कि पॉसिबल नहीं है उसके लिए, ठीक है प्यारे बच्चे। तो आप सभी मन में ये ठान लीजिए कि सेशन 1 की कट ऑफ बनेगी। और अब आपका स्कोर क्या रह रहा है कमेंट में मुझे ज़रूर बताएँ, क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो मैक्सिमम बच्चों को मेरे प्यारे दोस्त सेशन 1 से ही निकाला जाएगा और फिर इसकी कट ऑफ बहुत ज़्यादा हाई जाने के चांस है। जैसा कि आपको पता है दोस्तों कि 20 क्वेश्चन और 20 क्वेश्चन रीजनिंग मैथ के हैं, यानी कि टोटल 120 का, तो ये मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी है कि 95 से 100 मार्क्स जो है वो अनरिजर्व के लिए हो जाएँगे। इतने नहीं लाओगे तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी प्यारे साथियों, है ना। और ओबीसी वाले भी 90 से नीचे लाने का तो सोचे ही मत, ठीक है, क्योंकि उसे मैक्सिमम बच्चों को फिर फिल्टर करना होगा कहाँ से, सेशन वन से। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा मेरे दोस्तों। आज की वीडियो में इतना ही था, यही इन्फॉर्मेशन आपको देनी थी। उम्मीद करता हूं आप चीज़ों को समझेंगे। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में कुछ और ऑथेंटिक जानकारी लेकर आपके लिए। आज के लिए इतना, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।